त्यारे दोस्तों, मैं हूँ विजे और आज हम दुनिया का सबसे पुराना खेल आर्चरी सीखेंगे आर्चरी के खेल में आर्चर्स बोस के द्वारा एरोस को एक दिये गए टागेट पर शूट करते हैं लक्ष एक ही है आरोस को टागेट के सेंटर के सबसे करीब शूट करना है इस खेल में बो, क्विवर, फिंगर टाब, बो स्रिंग, टागेट, आरो रेस, टागेट पेस, प्लिकर, साइट और आरोस और कुछ अतिरिक्ट उपकर्णों का इस्तमाल किया जाता है इंडिया में आर्चरी टोर्नमेंट तीन श्रेणियों में होता है इंडियन ट्रेडिशनल राउं, रीकर्व इवेंट और कमपाउंड इवेंट रीकर्व में बो को फिंगर से खीचा जाता है जिसकी दूरी मिनी में 50 मीटर 122 सेंटिमीटर टागेट फेस केड़िट 60 मीटर 122 सेंटिमीटर टागेट फेस जूनियर और सीनियर 70 मीटर 122 सेंटिमीटर टागेट फेस इस्तमाल होता है कमपाउंड इवेंट्स में मैकनाईज बो का इस्तमाल होता है जिसमें पीप साइट, रिलीजर और लेंज साइट होता है बेस्ट में दो कैम होते हैं और केबल होता है थम रिलीजर और प्रिस रिलीजर होता है मिनी, केड़े, जूनियर और सीनियर में 50 मीटर मल्टिपल 6 रिंग फेस इस्तमाल किया जाता है आर्चरी में चार वर्ख खास है मिनी, कैड़िट, यूट और सीनियर इंडिन ट्रेडिशनल आर्चरी में लोकल उपकरण यानी भारत में बने हुए बोल्स का ही इस्तमाल होता है जो ज्यादा तर लकड़ी या बैंबू का बना होता है आर्चरी करने से पहले कुछ बुनियादी नियम जानने जरूरी है आर्चरी में स्कोरिंग बहुत सिंपल है जहां भी आरोस टागेट पर हिट करते हैं उतने पॉइंट्स जोड़े जाते है आईये स्कोर 10 पॉइंट्स टागेट के इनर गोल्ड रिंग के अंदर हिट करने पर मिलता है और ली स्कोर 1 पॉइंट आउटर वाइट रिंग को हिट करने पर मिलता है कमपाउंड इवेंट्स में क्युमिलेटिव स्कोरिंग होती है और रीकव और इंडियन राउंड में सेट सिस्टम स्कोरिंग में इंडिविज्वल उलिम्पिक राउंड, मिक्स एंड टीम उलिम्पिक राउंड होता है तीन आरोस को शूट करने का अधिक्तम समय दो मिनिट है और छे आरोस का चार मिनिट अगर आरो या उसका कोई भी हिस्सात तीन मीटर लाइन के अंदर गिरता है तो आरचर उस आरो को दोबारा शूट कर सकता है आरचरी के कुछ नियम है जिनका पालन ना करने पर पेनल्टी का सामना करना पड़ता है मैच से पहले या उसके दोरान फील्ड या ओटसेकल्स में किसी तरह की भी छेट साड़ पाई गई तो अनुशास अनात्मत का रिवाई हो सकती है चाहे आप कितने भी अच्छे आरचर हो सुरक्षा निर्देश का पालन करना बेहत ज़रूरी होता है तीर अंदाजी करते वग समी आरचर्स को एक साथ और एक ही दिशा में शूट करना चाहिए और सबकी बारी खत्म हो जाने पर ही टागेट के पास जाना चाहिए एरो को बापस लेते वग टागेट को ध्यान से अप्रोच करना चाहिए दूसरे के arrows हटाने से पहले उसकी अनुमती लेनी चाहिए और arrows को सीधा बाहर निकालना चाहिए ताकि वो गलती से मुड़ न जाए क्यों दोस्तों क्या आप अच्छे आर्चर बनने के लिए तैयार हैं?